studyiq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों कल शाम से देश के अंदर जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है उसको लागू कर दिया गया है। इसका कारण यह है कि सरकार ने जो नोटिफिकेशन है, जो रूल्स हैं इससे रिलेटेड, उसको नोटिफाई कर दिया था। उसको लेकर मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया था कल ही, वो I am sure आपने देखा होगा। लेकिन जब से कल से इसको लागू किया गया है, इंटरनेशनल मीडिया में स्पेशली अल जजीरा का अगर आप देखोगे, उन्होंने कहा है इसको एंटी मुस्लिम लॉ। ऑल्दो हम सबको पता है कि ये जो कानून है वो सिटीजनशिप छीनने का नहीं है, किसी से वो सिटीजनशिप लिया नहीं जा रहा है, लेकिन ये सिटीजनशिप देने का कानून है। लेकिन फिर भी जो भी हो, हम अपने पर्सपेक्टिव से अगर बात करें, भारत के पर्सपेक्टिव से, तो ये जो कानून है इसको लेकर पिटीशन दर्ज किया गया है Supreme Court के अंदर। जो इंडियन यूनियन Muslim League है उन्होंने कहा है कि ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। ये आप देख सकते हो, Indian Union Muslim League move Supreme Court to stay citizenship amendment rules 2024। तो इसके बारे में हम डिटेल से चर्चा करेंगे। ये इंडियन यूनियन Muslim League है क्या, आप में से कई लोगों को शायद पता नहीं होगा, वो भी मैं आपको बताऊंगा। और साथ ही साथ जो ओवरऑल लीगल चैलेंज है CAA को लेकर वो एग्जैक्टली क्या है, मतलब कि यहां पर किस बेसिस पर इसको कहा जा रहा है कि ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल होगा और क्या Supreme Court इसको स्ट्राइक डाउन कर सकता है, वो सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, आप में से जो भी लोग यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, हमारा जो GS Foundation बैच है वो स्टार्ट होने वाला है थर्टीन्थ ऑफ मार्च से, मतलब कि कल से। अगर आपको एक ऐसा बैच चाहिए जिसके अंदर प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ की कंप्लीट प्रिपरेशन करनी है तो इस फाउंडेशन बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। बस आपको हमारे वेबसाइट ऐप पर जाना है, कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करना है कोड ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिल जाए। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि इंडियन यूनियन Muslim League, मैं आपको बता दूं कि इसको बेसिकली आजादी के जस्ट बाद ही 1948 में फाउंड किया गया था। बेसिकली क्या है, आपने सुना होगा AIML के बारे में, all India Muslim League. Basically जब आजादी का दौर चल रहा था, मतलब देश आजाद होना चाहता था, तो 1906 में ये all India Muslim League form किया गया था और आगे चलकर इसके जो लीडर हैं मोहम्मद अली जिन्ना बने थे। तो क्या है कि इसी का जो हिस्सा, जो भारत वाला हिस्सा है, वो यहां पर आप देख सकते हो, इसका नाम बदल दिया गया और कहा गया इंडियन यूनियन Muslim League. आज के डेट में अगर आप देखोगे इसका जो मेन प्रेजेंस है वो आपको केरला में देखने को मिलेगा। बेसिकली एक पॉलिटिकल पार्टी है और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा भी इसको स्टेट पार्टी के तौर पर रिकॉग्नाइज किया जाता है केरला के अंदर, लेकिन इनका जो, जो हेडक्वार्टर है वो आपको तमिलनाडु में देखने को मिलेगा। तो इन्हीं के द्वारा आज ही ट्वेल्थ ऑफ मार्च को Supreme Court के अंदर एक पिटीशन दायर की गई है और कहा गया है कि ये जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट रूल है और जो एक्ट है इसको Supreme Court को स्ट्राइक डाउन कर देना चाहिए, खत्म कर देना चाहिए, क्योंकि ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। और उसका रीजन मैं आपको बताऊंगा ऐसा उन्होंने क्यों बोला है। लेकिन यहां पर बेसिकली उनका एक जो मेन मत है, जो कहना है उनका वो ये है कि जब इसको लाया गया था, जब 2019 में ये कानून पास हुआ था और उस समय भी ये मामला Supreme Court में गया था, तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने Supreme Court से ये कहा था कि आप इसके ऊपर स्टे मत लगाइए क्योंकि अभी तक हमने इसका जो रूल्स है वो निकाला नहीं है। तो यहाँ पर जो ऑल इंडिया, जो इंडियन यूनियन Muslim League है, उनका ये कहना है कि देखिए यहाँ पर 4 साल से ऊपर हो गया, इन्होंने रूल्स नहीं निकाले थे, लेकिन फाइनली अचानक से ये लोगों ने रूल निकाल दिया है और इसी की वजह से Supreme Court को ये स्ट्राइक डाउन करना चाहिए। खैर यहाँ पर अब पहला क्वेश्चन ये है कि आखिरकार कितने केस फाइल किए गए हैं। मैं आपको बता दूं करीब 250 के आसपास जो पिटीशंस हैं वो फाइल किए गए हैं Supreme Court के अंदर इसके खिलाफ। 2020 में ऑल इन, ये, ये इंडियन यूनियन Muslim League जो है वो आपका Supreme Court गई थी और उसके बाद से 200 से और ज्यादा पिटीशंस वहां पर फाइल किए गए थे, जिसमें आप देख सकते हो कई सारे पॉलिटिशियंस हैं, असदुद्दीन ओवैसी हो गए, जयराम रमेश हो गए, महुआ मोइत्रा हो गई, तो उन्होंने यहां पर पिटीशंस फाइल किया गया। उसके अलावा कई सारे पॉलिटिकल पार्टीज भी हैं, जैसे आसाम प्रदेश कांग्रेस कमेटी, असोम गण परिषद हो गए, फिर इसके अलावा यहां पर जो द्रविड़ मुनेत्र कज़गम जो डीएमके पार्टी है तमिलनाडु में, उन्होंने भी यहां पर पिटीशंस फाइल किया है और, और उनका कहना है कि हम CAA के एक तरह से खिलाफ हैं। तो देखिए क्या होता है कि ये पिटीशन तो 2020 में फाइल किया गया था, उसके बाद कोविड वगैरह आ गया था, लेकिन फाइनली अक्टूबर 2022 में जो बेंच थी Supreme Court की, उस समय के जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे यूयू ललित और साथ ही साथ रविंद्र भट्ट एंड हिमा कोहली, ठीक है, उन्होंने इसकी सुनवाई की। मतलब सुनवाई क्या की, जस्ट यहां पर जो हियरिंग हो रही थी उसमें उन्होंने कहा कि इसकी जो टोटल हियरिंग है, फाइनल जो हियरिंग है वो आगे चलकर दिसंबर में हम करेंगे जब सीजेआई का यहां पर रिटायरमेंट हो जाएगा, क्योंकि हम नहीं चाहते हैं कि यहां पर अभी जो chief justice of India U U Lalit हैं वो इसकी सुनवाई स्टार्ट करें और आगे चलकर वो रिटायर हो जाएंगे तो इशू आ जाएगा। तो हम चाहते हैं कि रिटायरमेंट के बाद जो है इसकी पूरी सुनवाई की जाएगी। लेकिन मैं आपको बता दूं अभी तक इसकी कोई भी सुनवाई नहीं हुई है। अभी प्रेजेंट में अगर आप देखोगे Supreme Court के वेबसाइट पर अगर आप जाओगे तो ये जो CAA वाला मामला है वो लिस्टेड है एक बेंच पर headed by justice Pankaj Mithal, उनके वाले बेंच पर इसको हेड किया गया, लेकिन अभी तक इसको लेकर Supreme Court में सुनवाई नहीं हुई है। लेकिन क्वेश्चन यहां पर यह है कि आखिरकार किस बेसिस के ऊपर इसको चैलेंज किया गया है, क्यों कहा जा रहा है कि यह अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। देखो यहां पर बेसिकली जो पिटिशनर्स हैं उनका कहना है कि यह वॉयलेट करता है आर्टिकल 14 ऑफ our constitution. Basically article 14 क्या कहता है, the state shall not deny to any person equality before the law और the equal protection of the laws within the territory of India. तो पिटिशनर्स ये कह रहे हैं कि जो CAA का कानून आया है वो बेसिकली क्या करता है, सिर्फ तीन देशों से, पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश, वहां से सिर्फ जो नॉन मुस्लिम्स हैं उन्हीं को ही भारत में सिटीजनशिप अलाउ करता है। यहां पर यह डिस्क्रिमिनेट किया जा रहा है मुस्लिम्स के खिलाफ, मतलब हमारे देश में कभी भी रिलीजन के बेसिस पर कोई कानून नहीं बनाया गया। यह शायद पहली बार ऐसा हो रहा है कि रिलीजन के बेसिस पर यह कानून बनाया गया है और जानबूझकर मुस्लिम्स को डिस्क्रिमिनेट किया जा रहा है और इसलिए ये आर्टिकल 14 के खिलाफ जाता है और हम चाहते हैं कि इसको जो है स्ट्राइक डाउन किया जाए। फिर इसके अलावा मैं आपको यह भी बता दूं, पेटिशनर्स का यह भी आर्गुमेंट है कि जो आसाम के अंदर नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स है जो कि इलीगल इमिग्रेंट्स को आइडेंटिफाई करता है, आपको याद होगा इसको लेकर भी बहुत बड़ा इशू हुआ था आसाम के अंदर। यहां पर बताया जा रहा था कि सरकार कुछ डिटेंशन कैंप बना रही है, कुछ बड़े-बड़े चीजें हो रही हैं और जो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं जो बांग्लादेश से आए हैं उन सबको वहां पर वापस भेजा जाएगा। इस तरह की चीजें मतलब सुनने को आ रही थी, लेकिन पुख्ता तौर पर ऐसा चीजें सामने नहीं आई। अगेन भारत और बांग्लादेश का भी यहां पर रिलेशन सामने आ जाता है, लेकिन यहां पर बेसिकली पिटिशनर्स ये कह रहे हैं कि एक तरफ नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स जो आसाम में है उसमें मुस्लिमों को बाहर निकाला जाएगा और साथ ही साथ यहां पर जो CAA हैं उसमें नॉन मुस्लिम्स को भारत में लिया जाएगा। तो इसकी वजह से यह आर्टिकल 14 के खिलाफ जाता है और ये पूरी तरह से अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। अब देखो यहां पर क्या है, Supreme Court जब इसकी सुनवाई करेगा, जब इसकी हियरिंग चलेगी, तब यहां पर Supreme Court बेसिकली ये देखेगा कि क्या आर्टिकल 14 के अंदर ये जो क्लासिफिकेशन किया गया है नॉन मुस्लिम्स का और ये जो तीन देशों का क्लासिफिकेशन किया गया है, क्या वो रीजनेबल है कि नहीं। अगर Supreme Court के लगेगा कि हाँ सरकार ने ये जो क्लासिफिकेशन किया है नॉन मुस्लिम्स को ही वो अलाउ कर रहे हैं भारत में, तो यहां पर Supreme Court इसको वैलिड करार देगा। अगर Supreme Court को लगेगा कि नहीं ये आर्टिकल 14 के खिलाफ जाता है, मतलब ये फंडामेंटल राइट के खिलाफ जाता है, तो एक तरह से Supreme Court इसको स्ट्राइक डाउन कर सकती है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि करेगी या नहीं करेगी, मैं आपको जस्ट एक पॉसिबिलिटी बता रहा हूं कि वो Supreme Court के जजमेंट के ऊपर है। लेकिन अगर आप गवर्नमेंट का आर्ग्यूमेंट देखोगे तो देखो गवर्नमेंट बेसिकली ये कह रही है कि हमने कानून ही इस तरह का बनाया है ताकि जो पर्सिक्यूटेड माइनॉरिटीज हैं उनको उनका हक मिल सके। बेसिकली सरकार ये कह रही है कि देखिए यहां पर अगर हम तीन देशों की बात करें, बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान, यहां पर मेजॉरिटी कौन है? यहां पर मेजॉरिटी है मुस्लिम्स। तो यहां पर जो नॉन मेजॉरिटी कौन से हुए, जो माइनॉरिटीज हैं जैसे हिंदू, सिख, क्रिश्चियंस, उन सभी को हम यहां पर भारत में सिटीजनशिप अलाउ कर रहे हैं जो 2014 तक देश के अंदर आ गए थे। तो सरकार का कहना है कि ये डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, क्योंकि यहां पर मेजॉरिटी अपने आप में मुस्लिम्स हैं, इसलिए ऐसा नहीं है कि हम मुस्लिम्स को डिस्क्रिमिनेट कर रहे हैं। ये तो उनके ऊपर प्रताड़ना हुई है इन तीन देशों के अंदर, इसी की वजह से हम उनको भारत में सिटीजनशिप देना चाहते हैं। लेकिन यहां पर एक चीज आपको और समझना है, Supreme Court में एक और आर्ग्यूमेंट इससे रिलेटेड जा सकता है, वो ये है कि आखिरकार सरकार ने इन्हीं तीन देशों को क्यों लिया। क्योंकि अगर हम बात करें भारत के, अगर आप और पड़ोसी देश देखोगे जैसे कि हिंदू तमिल्स हो गए, वो श्रीलंका के अंदर उनके साथ भी अत्याचार हो रहा है। वैसे ही अगर हम बात करें म्यांमार में जो रोहिंग्याज हैं उनका क्या, फिर वैसे ही और भी हैं जैसे कि आप हजाराज हो गए, अहमदियाज हो गए, तो वो भी तो एक तरह से माइनॉरिटी हुए। तो सरकार इन्हीं तीन देशों को क्यों अलाउ, अलाउ की है? सरकार इस कानून में म्यांमार का भी इंक्लूड कर सकती थी, राइट, ताकि म्यांमार में जो माइनॉरिटी है, माइनॉरिटी कौन है? देखो म्यांमार में मेजॉरिटी बेसिकली आपके बुद्धिस्ट हैं और वहां पर माइनॉरिटी मुस्लिम्स हुए जो रोहिंग्याज हैं। तो पिटिशनर्स ये कह रहे हैं कि देखिए वो, वो भी तो माइनॉरिटी में है, उनके साथ भी अत्याचार हो रहा है, तो सरकार को उनको भी इंक्लूड करना चाहिए अगर इसको न्यूट्रल करना है तो। लेकिन सरकार जानबूझकर यहां पर उन तीनों को ही अलग करना चाहती है, इन तीन देशों को ही चुनना चाहती है, जो कि सही नहीं होगा, ऐसा पिटिशनर्स कह रहे हैं। अल्टीमेटली देखो यहां पर जो Supreme Court है वो यही देखेगी कि क्या ये कानून आर्बिट्री है कि नहीं, आर्बिट्रेरी है कि नहीं। क्योंकि अगर आपको रिसेंटली याद हो जो इलेक्टोरल बॉन्ड वाला जो स्ट्रक डाउन किया गया था Supreme Court ने, तो उसमें Supreme Court ने कहा था कि ये आर्बिट्रेरी है, इरैशनल है, मतलब कि ये फैक्चुअल बेसिस पर कहीं नहीं है, कहीं ना कहीं प्रॉपर प्लानिंग से नहीं हुई है, गलत तरीका है ये। तो अगर Supreme Court को ये लगेगा तो मे बी शायद Supreme Court इसको स्ट्रक डाउन कर दे। लेकिन यहां पर अगर हम फाइनली जाने से पहले मैं आपको ये भी बता दूं कि अभी जो लेटेस्ट पिटीशन डाला गया है इंडियन यूनियन Muslim League के द्वारा, उन्होंने इस पिटीशन में बेसिकली ये कहा है कि देखिए जो लोग ऑलरेडी भारत में आ गए हैं उन तीन देशों से, उनको ऐसा तो है नहीं कि भारत सरकार वापस भेज रही है, तो ऐसा तो है नहीं कि उनको बहुत अर्जेंसी है, तो Supreme Court को अभी इसके ऊपर स्टे लगा देना चाहिए और इसकी सुनवाई करनी चाहिए, ऐसा इन Muslim League का कहना है अपने पिटीशन के अंदर। और साथ ही साथ Muslim League ये भी कह रही है कि देखिए हम माइग्रेंट्स जो आए हैं, जो इन तीन देशों से माइग्रेंट्स आए हैं, उनको सिटीजनशिप देने के खिलाफ हम नहीं हैं, हम बेसिकली खिलाफ हैं on the ground of religion, जिस तरह से डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है उसके हम खिलाफ हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। This is a legislation which is based on the exclusion of religion, it strikes at the concept of secularism, let the implementation of the act be made religion neutral. तो यहां पर पिटिशनर्स यही कह रहे हैं कि आप इसको रिलीजन न्यूट्रल कर दीजिए, मतलब सभी धर्म के लिए कर दीजिए, जिसकी भी प्रताड़ना हो रही है, जो भी जिसके साथ भी अत्याचार हो रहा है वो भारत में आएगा तो उसको, उसको जो सिटीजनशिप है वो यहां पर दिया जाए। खैर जो भी है, आपका क्या सोचना है इसको लेकर मैं जानना चाहता हूं, कमेंट्स में मुझे जरूर बताइएगा। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं, इसको लेकर धीरे धीरे जो प्रोटेस्ट हैं, देखो वैसे कोई बड़े स्तर पर प्रोटेस्ट नहीं देखने को मिला, लेकिन स्पेशली आसाम में थोड़ा बहुत प्रोटेस्ट देखने को मिला था। और जो न्यूज़ मैं देख रहा था उसमें बताया जा रहा था कि कई सारे पॉलिटिकल पार्टीज, स्टूडेंट्स वो भी प्लान कर रहे हैं कि इसको लेकर पूरा प्रोटेस्ट भारत में आ, किया जाएगा, स्पेशली आसाम और नॉर्थ ईस्ट के अंदर। देखते हैं, वैसे तो सरकार ने सुरक्षा वगैरह भी कई जगह कड़ी कर दी है, लेकिन आपका क्या सोचना है मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम सिटीजनशिप की बात कर रहे हैं तो सिटीजनशिप अक्वायर करने के लिए, भारत का नागरिकता अक्वायर करने के लिए यहां पर कौन-कौन से कंडीशंस हैं आपको बताना है। इन चार ऑप्शंस को ध्यान से पढ़िएगा, इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिले। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।